नमस्ते डियर व्यूअर्स, आज के इस वीडियो में हम लोग एक छोटा सा एनालिसिस करेंगे क्वेश्चन पेपर के पैटर्न का, है ना। बेसिकली मेरे प्यारे व्यूअर्स, हम लोगों ने यहाँ पर एक क्वेश्चन पेपर लिया है, ठीक है। ये ये क्वेश्चन पेपर है और ये जो क्वेश्चन पेपर है ये क्या है, Ranchi University का क्वेश्चन पेपर है। अब चूंकि हम Ranchi University के स्टूडेंट थे इसलिए मेरे पास ये क्वेश्चन पेपर है। ओके, हम लोग और भी यूनिवर्सिटीज़ का क्वेश्चन पेपर को जुगाड़ेंगे जिसको हम लोग डिस्कस कर सके, है ना। प्यारे व्यूअर्स, होता क्या है कि अलग-अलग यूनिवर्सिटीज़ में जो क्वेश्चन पेपर का पैटर्न होता है वो डिफरेंट होता है, ठीक है। अब डिफरेंट क्यों होता है? क्योंकि अभी भी कई जगह पर ईयरली एग्जाम्स चल रहा है, तो ईयरली एग्जाम्स में सिलेबस थोड़ा सा बढ़ जाता है, तो क्वेश्चन पेपर का फॉर्मेट भी बदल जाता है पैटर्न का, है ना। और सेमेस्टर वाइज में भी बहुत जगह पर जो क्वेश्चंस होता है वो थोड़ा सा पैटर्न उसका डिफरेंट होता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो पैटर्न हम लोग देख रहे हैं वो बेसिकली Ranchi University का जो क्वेश्चन पेपर है उसका देख रहे हैं, और जो डिफरेंट डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ है, है ना, सबका जो क्वेश्चन पेपर का पैटर्न है वो हम लोग डिस्कस करेंगे धीरे धीरे, ठीक है। तो बेसिकली Ranchi University में क्या होता है प्यारे व्यूअर्स, जो मैक्सिमम मार्क्स का, अर्थात बोलिए जो फुल मार्क्स का जो एग्जाम होता है, ठीक है, वो तो फुल मार्क्स हंड्रेड मार्क्स का है, है ना, जिसमें से आपका फिफ्टीन मार्क्स का इंटरनल होता है, ट्वेंटी फाइव मार्क्स का प्रैक्टिकल, ओके, और सिक्सटी मार्क्स का इंड सेम होता है, जैसा कि यहाँ पर आप देख रहे हैं फुल मार्क्स सिक्सटी, ओके। तीन घंटे का समय दिया जाता है आपको, कहा जाता है कि भाई आप आ, खुद के वर्ड्स में लिखे, आप यहाँ देख पा रहे हैं लिखा हुआ है answer in their own words as far as practicable, है ना। तो जो क्वेश्चन पेपर होता है वो दो ग्रुप्स में होता है, ठीक है। दो ग्रुप में क्वेश्चन पेपर होता है, एक होता है ग्रुप ए और एक होता है ग्रुप बी, ठीक है। ग्रुप ए में क्या होता है प्यारे व्यूअर्स, दो क्वेश्चंस होता है, question number one and question number two. Question number one में बेसिकली आपको फिल इन the blanks देखने को मिलेगा या फिर वन वर्ड क्वेश्चंस देखने को मिलेगा, ठीक है। वन वर्ड जिसका, है ना, एक वर्ड में आप जिसका आंसर दे पाओ, तो इसी प्रकार का क्वेश्चन होता है। और वहाँ पे टोटल जो है दस क्वेश्चंस रहता है दस मार्क्स का, ठीक है। ये कंपलसरी सेक्शन है, है, ठीक है। जो ग्रुप ए है ये क्या है, कंपलसरी है, आपको अटेम्प्ट करना ही करना है, ठीक है। और जो हमारा क्वेश्चन नंबर टू होता है ये होता है आपका फाइव मार्क्स का, ठीक है। एक ही क्वेश्चन यहाँ पर रहता है। बहुत बार ऐसा होता है कि क्वेश्चन नंबर टू में ये दो क्वेश्चंस देता है, आप दोनों में से कोई एक लिख सकते हैं, ठीक है। और कई बार ऐसा होता है कि वो सिंगल ही क्वेश्चन देता है, उसमें क्या है आपको उसका आंसर देना ही होगा, ठीक है। वो फाइव मार्क्स का होता है। और जो ग्रुप बी होता है इसमें आपको टोटल वो फाइव क्वेश्चंस देगा, ठीक है। फाइव क्वेश्चंस आपको टोटल मिलेगा, इसमें से आपको क्या करना है, थ्री का आंसर करना है, ठीक है। तीन का आंसर आपको टोटल करना है इसमें। और ग्रुप बी जो है आपका, इसमें हर एक क्वेश्चन फिफ्टीन मार्क्स का होता है। सो ग्रुप बी आपका फोर्टी फाइव मार्क्स का होता है, ग्रुप ए आपका फिफ्टीन मार्क्स का होता है, ठीक है। Forty five plus fifteen sixty marks का, ओके।
तो क्वेश्चन पेपर जो है कुछ इस प्रकार का रहता है। 2020 का क्वेश्चन पेपर है ये, ठीक है। पीडीएफ फॉर्मेट जो है आपको बहुत जल्द अवेलेबल हो जाएगा, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार का ग्रुप ए में आप देख पा रहे हैं, है ना, फिल इन the blanks ज़्यादातर दिया हुआ है, ठीक है। 10 क्वेश्चन रहता है आ, सबसे पहले क्वेश्चन में, ठीक है, 10 मार्क्स का, एक एक मार्क्स का आ, सब रहता है। दूसरा जो क्वेश्चन है आप देख पा रहे हैं 5 मार्क्स का क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है, है ना। बहुत बार क्या होता है कि यहाँ पर दूसरे क्वेश्चन में दो क्वेश्चन वो लोग देता है, जिसमें से आप एक क्वेश्चन को लिख सकते हैं ना, दोनों में से कोई एक जो आपको सही लगे आप उसको लिख सकते हैं, ठीक है। ग्रुप बी में देखिए आप टोटल 5 क्वेश्चंस दिया हुआ है, इसमें लिखा रहता है, है ना, answer any 3 questions of the following, इसमें से 3 क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करना होता है। सो बेसिकली ये पैटर्न है Ranchi University का, है ना, इस प्रकार से पैटर्न है क्वेश्चन पूछने का। अब डिफरेंट डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ में क्या होता है, अलग अलग तरीके से पैटर्न रहता है सबका, है ना। कई कई जगह पर क्या होता है कि दो दो मार्क्स का क्वेश्चन भी पूछा जाता है, है ना। कई जगह पर ट्वेंटी ट्वेंटी मार्क्स का लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन होता है। तो उन सब पर हम लोग आने वाली वीडियोस में भी चर्चा करने वाले हैं, ओके। और अगर आप किसी डिफरेंट यूनिवर्सिटी से हैं, है ना, है ना, Ranchi University को छोड़ के, तो प्लीज़ कमेंट करके बताइए आप किस यूनिवर्सिटी से हैं, ताकि हम लोग उन सारी यूनिवर्सिटीज़ को धीरे धीरे करके कवर कर सकें।